बिहार में मंत्रिमंडल विस्तार अब अपने अंतिम चरण में चल रहा है। उम्मीद जताई जा रही है कि इसी हफ्ते मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर कोई अच्छी खबर मिल जाएगी। अब तो उन सदस्यों के नाम भी मीडिया में सामने आने लगे हैं जिनको मंत्रिमंडल में जगह मिलने की पूरी संभावना बताई जा रही है। भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड दोनों में मुस्लिम सदस्य को मंत्री बनाने की एक तरह से होड़ बताई जा रही है। भाजपा की तरफ से शाहनवाज हुसैन का नाम सबसे आगे चल रहा है, तो वहीं जदयू की तरफ से बसपा छोड़कर जदयू का दामन थामने वाले विधायक जमा खान का नाम लिया जा रहा है। इस वीडियो में एनडीए की तरफ से किन सदस्यों को मंत्री बनाए जाने की चर्चा चल रही है, उस पर बात करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. भाजपा की तरफ से शाहनवाज हुसैन का नाम लिया जा रहा है। उम्मीद जताई जा रही है कि उन्हें मंत्रिमंडल में कोई बड़ा पद दिया जाएगा। शाहनवाज हुसैन को भारतीय जनता पार्टी जम्मू और कश्मीर सहित अन्य उन क्षेत्रों में चुनाव प्रचार के लिए आगे करती आई है जहां मुस्लिम वोटरों की संख्या ज्यादा है। बिहार चुनाव के दौरान भी हमने देखा था कि शाहनवाज हुसैन को खासकर उन सीटों पर चुनाव प्रचार का दायित्व सौंपा गया था जहां मुस्लिम वोटरों की संख्या अच्छी खासी है। शाहनवाज हुसैन के राजनीतिक सफर पर नजर डालेंगे तो अटल बिहारी वाजपेयी के कैबिनेट में सबसे युवा मंत्री बनने का खिताब रखते हैं। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी शाहनवाज हुसैन को अपनी सरकार में मुस्लिम चेहरा के तौर पर प्रोजेक्ट करते रहे हैं। पहली बार शाहनवाज हुसैन भाजपा के टिकट पर किशनगंज लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़े थे, जिसमें उन्हें हार मिली थी, लेकिन उस चुनाव में उन्हें ढाई लाख के लगभग वोट मिला था। 1999 में जब दोबारा चुनाव लड़ने का मौका मिला तो फिर उन्हें किशनगंज लोकसभा क्षेत्र से मैदान में उतारा गया, जिस सीट पर उन्होंने जीत दर्ज की थी। राजनीतिक जीवन में शाहनवाज हुसैन को अनेकों बार उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ा है। 2004 में आम चुनाव में उन्हें हार मिली थी, तो फिर 2006 के उपचुनाव में भागलपुर सीट से उन्होंने जीत दर्ज की। इसके बाद 2009 के आम चुनाव में भी उन्होंने भागलपुर लोकसभा सीट से जीत दर्ज की थी। इसके बाद 2014 का लोकसभा चुनाव, जिसमें नरेंद्र मोदी के नाम पर भाजपा की लहर चल रही थी, लेकिन शाहनवाज हुसैन इस लहर पर सवार होने के बावजूद चुनाव जीतने में कामयाब नहीं हो पाए। इसके बाद 2019 चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें टिकट नहीं दिया। अब वह समय चल रहा था जब माना जा रहा था कि शाहनवाज हुसैन का समय भारतीय जनता पार्टी में अब खत्म हो चुका है, लेकिन जब बिहार में हुसैन को पार्टी ने विधान परिषद में भेजा तब से ही चर्चा शुरू हो गई थी। अब यह लगभग तय माना जा रहा है कि शाहनवाज हुसैन को भारतीय जनता पार्टी Bihar Sarkar में अहम मंत्रालय सौंपने जा रही है। दूसरा नाम प्रमोद कुमार का है। प्रमोद कुमार मोतिहारी भाजपा के बड़े नेता हैं और इससे पहले भी Bihar Sarkar में मंत्री रह चुके हैं। माना जा रहा है कि प्रमोद कुमार को एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी मंत्रिमंडल में जिम्मेदारी सौंपेगी। तीसरा नाम नितिन नवीन का है, जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता नवीन किशोर सिन्हा के बेटे हैं। नितिन नवीन भारतीय जनता पार्टी से चार बार विधायक रह चुके हैं, तो वहीं मौजूदा समय में बांकीपुर सीट से भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं।
2020 विधानसभा चुनाव में बांकीपुर सीट से नितिन नवीन ने उनसठ फ़ीसदी से ज़्यादा वोट पाकर जीत दर्ज की है। इसके अलावा राणा रणधीर सिंह, संजय सिंह, इंजीनियर शैलेंद्र समेत कई अन्य सदस्यों का नाम तय माना जा रहा है। हालाँकि खबर है कि जदयू को भारतीय जनता पार्टी के कुछ चेहरों पर आपत्ति है और इसी कारण मंत्रिमंडल विस्तार में दो चार दिन की और देरी हो सकती है। इंजीनियर शैलेंद्र बिहपुर से भाजपा के विधायक हैं तो वहीं राणा रणधीर सिंह भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं और पूर्व में भी Bihar Sarkar में मंत्री का पद संभाल चुके हैं। 2017 में जब राणा रणधीर सिंह ने मंत्री पद का शपथ ग्रहण किया था तो शपथ ग्रहण करने के बाद उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का पैर छू लिया था, जिससे उनकी काफ़ी चर्चा हुई थी। वह भारतीय जनता पार्टी के मधुबन विधानसभा सीट से विधायक हैं। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी के विधान पार्षद सम्राट चौधरी का नाम भी आगे चल रहा है। सम्राट चौधरी पूर्व में भी मंत्री रह चुके हैं, इस लिहाज से भी उनके मंत्री बनने की दावेदारी ऊपर है। भाजपा की तरफ़ से मंत्रिमंडल में जाति फैक्टर से लेकर क्षेत्र फैक्टर तक में संतुलन बनाने की कोशिश हो रही है। अल्पसंख्यकों को प्रतिनिधित्व देने के नाम पर शाहनवाज हुसैन को आगे लाया जा रहा है तो वहीं अन्य कई नाम जाति फैक्टर के हिसाब से फिट बैठ रहे हैं। कई और नाम भी चर्चा में चल रहे हैं, बहुत जल्द उसके बारे में भी वीडियो बनाऊँगा। फ़िलहाल यह वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़ी है सौम्या राठी और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।